कोरोना से ज्यादा प्रशासन की व्यवस्थाओं का डर। नमस्कार, XMT NEWS में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं कोरोना को लेकर प्रशासन द्वारा की गई व्यवस्थाओं के बारे में। कोरोना एक ऐसी महामारी है जिसने संपूर्ण विश्व को झंझोड़ कर रख दिया है। एक से बढ़कर एक बलशाली देश कोरोना के आगे घुटने टेकते नजर आ रहे हैं। इतनी भयानक बीमारी से की गई सुरक्षा व्यवस्थाओं में भी हमारे प्रशासन की चूक बखूबी देखने को मिल रही है। हमने अपनी पिछली खबर में जिक्र किया था आगरा स्थित हिंदुस्तान कॉलेज में बने क्वारंटाइन सेंटर के बारे में कि वहां जिस प्रकार से दूसरे प्रदेशों से आए लोगों के साथ व्यवहार किया जा रहा है। जी हां, यह वही क्वारंटाइन सेंटर है जहां आम लोगों के साथ पशुओं जैसा व्यवहार किया जा रहा है। और तो और इन सेंटर्स में सोशल डिस्टेंसिंग की भी किसी प्रकार का ख्याल नहीं रखा जा रहा है और अस्पतालों की भी कुछ हालत ऐसी ही है। ऐसे में आम आदमी के अंदर कितना डर होगा अगर किसी व्यक्ति को बुखार, जुकाम या उससे संबंधित किसी प्रकार की कोई समस्या होती है तो वो कैसे सरकार द्वारा दी गई हेल्पलाइन पर संपर्क करे और कैसे अपनी जांच के लिए कदम आगे बढ़ाए, जबकि वो जानता है कि प्रशासन की व्यवस्था खस्ताहाल है। ऐसा ही एक मामला हमारे संज्ञान में आया है। यह मामला आगरा स्थित मऊ रोड खंदारी का है, जहां युवक पिछले 14-15 दिनों से बुखार से ग्रसित था। युवक ने बुखार से संबंधित दवा भी ली, लेकिन प्रशासन की व्यवस्थाओं को देखते हुए और कोरोना के डर के चलते हॉस्पिटल में जांच नहीं कराई, क्योंकि युवक को डर था कि कहीं उसे क्वारंटाइन न कर दिया जाए। और क्वारंटाइन सेंटर की हालत हम आपको पूर्व में ही दिखा चुके हैं और यही डर युवक के लिए जानलेवा साबित हुआ। सिर्फ प्रशासन की अव्यवस्थाओं के डर के कारण युवक ने समय पर अपनी जांच नहीं करा पाई और आज सुबह 12 मई को युवक ने अपनी आखिरी सांस ली। अब सवाल यह उठता है कि युवक के डर के लिए कौन जिम्मेदार है, प्रशासन द्वारा की गई व्यवस्थाएं या फिर युवक खुद?